आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ हेलो, वेलकम तु डाउटनेट तुडेइस कोश्चिन इस fill in the blank with the given options तो नीचा में एक sentence given है जिसमें की एक blank के space है उसको में fill करना है अपने given option से और हमारा sentence है Going by his past records I am pretty sure he dash his upcoming test and our options are option A will has flunked, option B will flunk option C, have flunked option D, was flunking तो यहाँ पर हमारा sentence है उसमें बता रहा है past record की बात हो रही है और तो यहाँ पर हमारा upcoming test की बारे में है तो इससे हमारे को पता चलता है कि हमारा sentence जो है वो future tense का है तो यहाँ पर हमारा जो option A है will has flunked यह grammatically incorrect है क्योंकि हमारा will और has एक साथ यूज़ हो रहा है इस वज़ इस option यह होने से रहा option B हमारा will flunk जो है यह future tense में यूज़ होने के रहे है have flunked हमारा past tense के लिए यूज़ कर जाता है और was flunking हमारा past continuous tense में यूज़ करा जाता है कि वो continue हो रहा है past में तो जैसा अभी हमने देखा कि यहाँ पर हमारा sentence में पता चलता है कि वो future tense में बात करनी है तो इसके अकार्ड हमारा जो most appropriate answer होगा वो जाएगा option B will flunk और हमारा sentence हो जाएगा going by his past records I am pretty sure he will flunk his upcoming test Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स आट 400 400 चार्स उपर